Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग जो weekly current affairs हमारी जो वीडियो आती है उसका जून का आज फर्स्ट वीक वाली करंट अफेयर्स हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। बाकी आप लोगों को मंथली कंपाइलेशन भी मिल जाता है और मई मंथ का पूरा कंपाइलेशन डल चुका है। इस बार सर ने वो वीडियो बनाई है तो देख लेना आप लोग। ओके, सो Playlist वही है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पीडीएफ कैसे मिलेगी ये चीज़ मैं आप लोगों को लास्ट में बताऊंगी। हाल ही में किस अपतटीय गश्ती पोत को भारतीय तटरक्षक बल में शामिल किया गया है? योर ऑप्शंस आर दहक, वीरा, संगम या फिर सजग। सो, जो वह पोत है उसका नाम है Sajag. Option number D is correct. हाल ही में अपतटीय गश्ती पोत जिसका नाम है सजग को भारतीय तटरक्षक बल में शामिल किया गया है और यह गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा मेक इन इंडिया पॉलिसी के तहत बनाया गया है। गाइस, हर एक फैक्ट इंपॉर्टेंट है, करंट से रिलेटेड हर एक फैक्ट इंपॉर्टेंट होता है और आपको मालूम है एग्जाम में तीस या पैंतीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनफैक्ट इससे ज़्यादा हो सकते हैं, कम नहीं। ओके, सो प्लीज़ हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। हाल ही में किस मैसेजिंग प्लेटफॉर्म ने नए आई IT नियम 2021 में शामिल ट्रेसेबिलिटी प्रावधान को चुनौती देने के लिए दिल्ली उच्च न्यायालय में याचिका दायर की है? So your options are Telegram, Snapchat, WhatsApp या फिर ये तीनों ही हैं उपरोक्त सभी। सो, तीनों नहीं है, that is WhatsApp. Option number C is correct. हाल ही में मैसेजिंग प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप ने नए IT नियम 2021 में शामिल ट्रेसेबिलिटी प्रावधान को चुनौती देने के लिए दिल्ली हाईकोर्ट में सरकार के विरुद्ध एक याचिका को दायर किया है। नेक्स्ट, हाल ही में किसको एनर्जी फ्रंटियर में अनुसंधान के लिए एनी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2020 दिया गया है? पुरस्कार वाली इंडेक्स में प्लीज़ इसको शामिल कर लीजिएगा। सो ऑप्शन है K Sivan, Anil Suri, R K Reddy या फिर C N R Rao. So correct answer is C N R Rao. Option number D is correct. Bharat Ratna professor C N R Rao, यानी कि इनको पहले भारत रत्न से भी नवाजा गया है। राव को अक्षय ऊर्जा स्रोतों और ऊर्जा भंडारण में अनुसंधान के लिए अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार 2020 प्राप्त हुआ है और इसे ऊर्जा अनुसंधान क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार माना जाता है। नेक्स्ट, हाल ही में किसने भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? ऑप्शन है राकेश राकेश ओझा, अनिल अस्थाना, TV Narendran, Vijay Madhavan. So correct answer is TV Narendran, option number D, sorry C is correct. Okay, so इसका एक्सप्लेनेशन है। टाटा स्टील लिमिटेड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंधक प्रबंध निदेशक टीवी नरेंद्रन ने 2021-22 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष रूप में पदभार संभाला है।
टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने अपना पहला यूरोपीय नवाचार केंद्र कहाँ खोला है? Your options are Rome, Amsterdam, Paris या फिर London. So correct answer is Amsterdam, option number B is correct. Tata consultancy services ने अपना पहला यूरोपीय नवाचार केंद्र एम्स्टर्डम नीदरलैंड में खोला है। हाल ही में किसने दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विड पेश किया है? Your options are DRDO, IFFCO, ICAR या फिर ये तीनों ही ने मिलकर किया है। तीनों ने तो नहीं किया भाई। IFFCO option number B is correct. जिसका फुल फॉर्म फुल फॉर्म है इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर्स कोऑपरेटिव लिमिटेड ने दुनिया भर के किसानों के लिए दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विड पेश किया है। नेक्स्ट है, किसे हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है doctor Patrick Amoth, doctor Harshvardhan, doctor Neville Kings Kins या फिर इनमें से कोई भी नहीं। इनमें से हैं doctor Patrick Amoth, option number A is correct. Kenya के स्वास्थ्य मंत्रालय की कार्यवाहक महानिदेशक डॉक्टर पैट्रिक सॉरी पैट्रिक अमोथ को एक वर्ष की अवधि के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। कार्यावधि याद रखना एक वर्ष के लिए। सो, अमोथ ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री भारत सरकार डॉक्टर हर्षवर्धन की जगह ली है। ये मेन ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद है जिन्होंने 2 जून 2021 के 21 को डब्ल्यू एच ओ कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में अपना कार्यकाल पूरा किया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसाक हरजोग किस देश के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं? ऑप्शन है मिस्र, अर्जेंटीना, इजराइल या फिर फ़लस्तीन। सो, ये बनाए गए हैं आपके इजराइल के, option number C is correct. Isaac Herzog Israel के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक वोटिंग के दौरान इसाक हरजोग को 120 में से सतासी वोट प्राप्त हुए हैं। विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये जो दिवस मनाया जाता है, ऑप्शन हैं एक जून, दो जून, तीन जून या फिर चार जून। यह मनाया जाता है आपका तीन जून को, option number C is correct. Theme इसका बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। प्रतिवर्ष तीन जून को पूरे विश्व में विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है और विश्व साइकिल दिवस 2021 का जो विषय है वह है uniqueness uniqueness and versatility longevity of the bicycle and simple sustainable affordable means of transportation. तो याद रखना इसको, ये इसकी थीम है 2021 की। नेक्स्ट है, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में किसने हाल ही में स्वर्ण पदक जीता है? Your options are Amit Panghal, Sushil Kumar, Manish Kumar या फिर संजीत कुमार।
तो जिन्होंने यह पदक जीता है वह है Sanjeet Kumar, option number D is correct. Bharat के मुक्केबाज संजीत कुमार ने एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में इक्यानवे किलोग्राम भार वर्ग में, देखिए कैटेगरी कई बार पूछ ली जाती है तो ये वर्ग भी याद रखना है आपको, इक्यानवे किलोग्राम स्वर्ण पदक जीता है। और संजीत ने फाइनल में पांच बार के एशियाई चैंपियनशिप पदक विजेता और कजाकिस्तान के रियो ओलंपिक रजत पदक विजेता वासिली लेविट को हराया है। ठीक है, तो याद रखना इसको ध्यान से। किसे हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं आप लोगों के सुब्रत राय, अरुण मिश्रा, अरुण कुमार मिश्रा, अमित जैन या फिर S Subramaniam. So correct answer is Arun Kumar Mishra, option number B is correct. Okay, जो इसका एक्सप्लेनेशन है वो देख लेते हैं एक बार। सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में एनएचआरसी कहते हैं, के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। जस्टिस एच एल दत्तू पिछले साल दिसंबर महीने में इसके अध्यक्ष पद से रिटायर हो गए थे। तो किसकी जगह ली है ये चीज़ भी याद रखनी है। नेक्स्ट है, विश्व दुग्ध दिवस वैश्विक स्तर पर कब मनाया जाता है? ओके, विश्व दुग्ध दिवस है तो वैश्विक स्तर पर ही मनाया जाएगा डेफिनेटली। ऑप्शन है एक जून, दो जून, तीन जून या फिर चार जून। तो यह दिवस मनाया जाता है एक जून को, option number A is correct. हाल ही में एक जून को विश्व दुग्ध दिवस 2021 को मनाया गया है वैश्विक स्तर पर। खाद्य एवं कृषि संगठन के द्वारा वर्ष 2001 के प्रतिवर्ष एक से प्रतिवर्ष एक जून को यह दिवस मनाया जा रहा है। तो स्टार्टिंग कब से हुई थी वो चीज़ आप लोगों को याद रखनी है। और बात करें अगर थीम की 2021 की, तो वह है पर्यावरण पोषण के साथ डेयरी क्षेत्र में स्थिरता। ठीक है, यह दुग्ध दिवस की थीम रही है। किस राज्य सरकार ने हाल ही में नीति आयोग की तर्ज पर एक संस्था का गठन किया है? ऑप्शंस हैं हिमाचल प्रदेश, गोवा, उत्तर प्रदेश या फिर दिल्ली। तो वह राज्य है आपका Goa, option number B is correct. Goa ने हाल ही में नीति आयोग की तर्ज पर Goa institute for future transformation, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है जी I F T, का गठन किया है। राज्य का मुख्यमंत्री इस नए निकाय के अध्यक्ष के रूप में कार्य करेगा। ये इसमें पता है इंपॉर्टेंट फैक्ट ये भी है, अगर स्टेटमेंट के रूप में क्वेश्चन आएगा तो ये स्टेटमेंट जरूर आएगा वहाँ पर, याद रखना, ठीक है, कि कार्य कौन करेगा उसके अध्यक्ष के रूप में। हाल ही में किसको प्रशिक्षित करने के लिए युवा योजना की शुरुआत की है? ऑप्शन है युवा खिलाड़ी एंड युवा वैज्ञानिक, युवा लेखक या फिर युवा गायक। सो करेक्ट आंसर इज युवा लेखक, option number C is correct. शिक्षा मंत्रालय के तहत उच्च शिक्षा विभाग ने हाल ही में युवा लेखकों को प्रशिक्षित करने के लिए युवा योजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेटे हुए बुद्ध की भारत में सबसे बड़ी प्रतिमा कहाँ स्थापित की जा रही है? ऑप्शन है कौशाम्बी, सारनाथ, पटना या Bodhgaya. So correct answer is Bodhgaya, option number B D is correct. ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो भी कहीं कभी प्रतिमा स्थापित की जाती है, ठीक है, या फिर कोई संग्रहालय बनाया जाता है, तो ऐसे क्वेश्चंस बहुत महत्वपूर्ण होते हैं एग्जाम्स के लिए। बोधगया में स्थित बुद्ध अंतर्राष्ट्रीय कल्याण मिशन मंदिर के प्रांगण में लेटे हुए बुद्ध की भारत में सबसे बड़ी प्रतिमा स्थापित की जा रही है और विश्व में लेटे हुए बुद्ध की सबसे बड़ी प्रतिमा को म्यांमार में मावल मावल माइन में बनाया जा बनाया गया था। तो इससे पहले कहाँ बनाया जा चुका है ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। और उसके अलावा भारत में कहाँ बनाया जा रहा है ये भी आप लोगों को मालूम रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये प्रश्न पहले ही मैं आपको बता देती हूँ। इसमें क्या है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना वायरस के दो वेरिएंट जिनके नाम हैं B point one point six one seven point one और दूसरा है B point one point six one seven point two का नामकरण क्रमशः किया है। अब क्रमशः यानी कि इन दोनों के नाम क्या किए हैं, कप्पा और डेल्टा, अल्फ़ा व बीटा, वाइट व ब्लैक या फिर जैक व जॉन। तो देखिए बहुत कंफ्यूजन हो सकता है लोगों को क्योंकि दोनों नाम सेम है, थोड़ा सा डिफरेंस है, ये वन है और ये टू है, ये डिफरेंस याद रखना बस आप, ठीक है। तो जो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का वो है ए, यानी कि जो B point one point six one seven point one है, जो पहला वाला है उसका नाम है कप्पा और पॉइंट टू वाला जो है उसका नाम है डेल्टा, ठीक है, याद रखना, option number A is correct. So ठीक है, ये मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर ही दिया ऊपर, बार बार अब इनको पढ़ना पॉइंट वन पॉइंट टू बहुत इरिटेटिंग हो जाएगा। ये दोनों वेरिएंट सबसे पहले भारत में पाए गए हैं, ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। बाकी और सब तो मैंने ऊपर आप लोगों को बता ही दिया है। नेक्स्ट है, हाँ, नामकरण किसने किया ये भी याद रखना, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस तिथि को विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस अर्थात विश्व एनडीटी दिवस के रूप में मान्यता देने का निर्णय लिया है? ऑप्शन है तीस जनवरी, तीस फरवरी, तीस मार्च या फिर तीस अप्रैल। बताइए। तीस जनवरी है, option number A is correct.
विश्व स्वास्थ्य सभा ने, मैंने संगठन बोल दिया था क्या ऊपर गलती से, विश्व स्वास्थ्य सभा आएगा इस विश्व स्वास्थ्य सभा ने 30 जनवरी को विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस अर्थात विश्व एनडीटी दिवस के रूप में मान्यता देने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट है, बिहार सरकार ने हाल ही में राज्य के इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों में लड़कियों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? सो, आपके ऑप्शंस हैं तीस प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत या फिर आंसर तो यही है, लेकिन फिर भी आप लोगों को ऑप्शंस दिखा देते हैं हम, आप अपने अकॉर्डिंग सोचेंगे, दिख गया आंसर, कोई नहीं। सो ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है क्योंकि तैंतीस प्रतिशत ही है वह आरक्षण जितने की घोषणा की गई है वहाँ पर। बिहार के मुख्यमंत्री जिनका नाम है नीतीश कुमार ने हाल ही में राज्य के इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों में लड़कियों के लिए तैंतीस प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है और इसी के साथ बिहार इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों में लड़कियों के लिए तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत क्षैतिज कोटा प्रदान करने वाला पहला राज्य बन गया है। ठीक है, तो आप लोगों को याद रखनी है ये चीज़ें, पहला राज्य बना इसीलिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। किस देश में बर्ड फ्लू के H one zero H ten कह सकते हो, H ten N three strain के साथ मानव संक्रमण का पहला मामला दर्ज किया गया है? ऑप्शन है यूएसए, जर्मनी, चीन या फिर जापान। करेक्ट आंसर है चीन, option number C is correct. हाल ही में चीन में बर्ड फ्लू के H ten N three strain के साथ मानव संक्रमण का पहला मामला दर्ज किया गया है और H ten N three influenza A virus का एक उप प्रकार है जिसे आमतौर पर बर्ड फ्लू वायरस के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है David Diop, David Attenborough, Roach Finch या फिर Jerome Taylor. So correct answer is David Diop, option number A is correct. France के लेखक डेविड डियोप को उनकी किताब and light sorry at night all blood is black के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021 दिया गया है। किसके लिए दिया गया है और किसको दिया गया है, दोनों चीज़ें याद रखनी है। दूसरे संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सतत परिवहन सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ऑप्शंस हैं टोक्यो, रोम या फिर बीजिंग या फिर लंदन। तो इसका जो आयोजन होगा वह बीजिंग में होगा, option number C is correct.
दूसरा संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सतत परिवहन सम्मेलन, संस्करण याद रखना दूसरा है, 14 से 16 अक्टूबर 2021 को बीजिंग यानी कि चीन में आयोजित किया जाएगा और यह सम्मेलन दुनिया भर में स्थायी परिवहन प्राप्त करने की दिशा में अवसरों, चुनौतियों और समाधानों पर ध्यान केंद्रित करने का अवसर प्रदान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसको डब्ल्यू एच ओ के महा डब्ल्यू एच ओ महानिदेशक विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है आंद्रे रोसे, डॉक्टर हर्षवर्धन, नरेंद्र मोदी या फिर Joe Biden. Correct answer is doctor Harshvardhan, option number B is correct. विश्व स्वास्थ्य संगठन ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को तंबाकू नियंत्रण के क्षेत्र में उनकी उपलब्धियों के लिए डब्ल्यू एच ओ महानिदेशक विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये जो पुरस्कार है इंपॉर्टेंट है। हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य यानी कि S D G sustainable development goal India index 2020-21 में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? ऑप्शन है तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या फिर Telangana. So correct answer is Kerala, option number B is correct. हाल ही में नीति आयोग द्वारा सतत विकास लक्ष्य इंडिया इंडेक्स और डैशबोर्ड 2020-21 का तीसरा संस्करण, जो कि सबसे महत्वपूर्ण बात है, जारी किया गया है। एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 भारत में संयुक्त राष्ट्र के सहयोग से विकसित किया गया है। केरल ने सूचकांक के तीसरे संस्करण में शीर्ष पर अपना स्थान बरकरार रखा, उसके बाद तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश का स्थान है। बाकी के दोनों राज्यों के नाम भी आप लोगों को याद रखने हैं, लेकिन केरल मोस्ट इम्पोर्टेंट है। बिहार, झारखंड और असम सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले तीन राज्य बने हैं। हालांकि सभी राज्यों ने पिछले वर्ष में पिछले वर्ष के स्कोर में कुछ सुधार तो दिखाया है, जिसमें मिजोरम और हरियाणा ने सबसे अधिक सुधार किया है। तो तीनों ही चीज़ें आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से याद होनी चाहिए। हाल ही में छत्तीसगढ़ में कहाँ Indus based mega food park का उद्घाटन किया गया है? मेगा फूड पार्क से एक क्वेश्चन हमेशा आता है। कोरबा, बिलासपुर, दुर्ग या फिर रायपुर। सो रायपुर में है, option number D is correct. हाल ही में केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री छत्तीसगढ़ के रायपुर में वर्चुअल रूप से Indus best mega food park का उद्घाटन किया है। इसे मेगा फूड पार्क योजना के तहत बनाया गया है। हाल ही में कब विश्व पर्यावरण दिवस 2021 मनाया गया है? ऑप्शन हैं 5 जून, 6 जून, 7 जून या 8 जून।
सो करेक्ट आंसर है, सभी को पता होगा, 5 जून, option number A is correct. हाल ही में 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस 2021 मनाया गया है। विश्व पर्यावरण दिवस 2021 दुनिया भर में परितंत्र, पारितंत्र या फिर प्रकृति संरक्षण की थीम के साथ मनाया गया है। ये थीम याद रखना, ठीक है, 2021 की थीम क्या है। इस साल संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि UNEP, United Nation Environment Programme की साझेदारी में पाकिस्तान विश्व पर्यावरण दिवस 2021 की मेजबानी करने जा रहा है। ये फैक्ट भी इम्पोर्टेंट है। हाल ही में किस रा-, आ, किस नया उप वायु सेना प्रमुख नियुक्त किया गया है, किसे किया गया है? जब तक पूरा सेंटेंस ना पढ़ो तो मिस्टेक भी समझ में नहीं आती। ऑप्शंस हैं air marshal Vallabha Radhakrishna, air marshal R J Duckworth, air marshal Vivek Ram Chaudhari या फिर इनमें से कोई भी नहीं। कोई तो है और वो है air marshal Vivek Ram Chaudhari, option number C is correct. हाल ही में एयर मार्शल विवेक राम चौधरी को वायुसेना में नया उप वायुसेना प्रमुख नियुक्त किया गया है। तो इस वीक से 26 क्वेश्चन आपकी कंप्लीट, अ, मतलब इम्पोर्टेंट थे एग्ज़ाम्स के लिए, तो देख लेना आप लोग। फर्स्ट वीक की है ये करंट अफेयर्स। हाँ, पीडीएफ के लिए मैंने आप लोगों को बोला था लास्ट में बताऊंगी। साइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ विजिट कीजिए, आप लोगों को प-, पता चल जाएगा कि 1 मंथ की करंट अफेयर्स का क्या प्राइस है, किस तरीके से पीडीएफ मिलेगी। बाकी आप लोग इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है। सो आई होप आपको सारी ही इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी है। इसके अलावा आप लोगों को पता ही हमारी टेस्ट सीरीज़ चल रही है। सो टेस्ट सीरीज़ की पीडीएफ कैसे मिलेगी वो भी आप लोगों को पता है, साइट पे सारी इन्फॉर्मेशन है। और जो टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज़ 2 सब्जेक्ट की स्टार्ट की गई है, जिसमें से इंडियन ज्योग्राफी की कंप्लीट होने वाली है और उसके अलावा एंशिएंट हिस्ट्री की अभी स्टार्ट हुई है तो वो अभी कंप्लीट नहीं होगी, तो वो आप देख सकते हैं। बाकी आप लोगों की DAILY TEST SERIES चली रही है UppCS and RO/ARO के लिए, ठीक है। सो ठीक है, thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।